हेलो स्टूडेंट्स, हमने लास्ट चैप्टर में इस पेपर में एल्ब्यूगो के सामान्य लक्षण, एल्ब्यूगो की संरचना और जनन के बारे में पढ़ा था। आज इस चैप्टर में एल्ब्यूगो द्वारा जो रोग होता है, जिसे हम कहते हैं वाइट रस्ट ऑफ Crucifers, Hindi में कहेंगे श्वेत कीट रोग, इसके बारे में पढ़ेंगे। श्वेत कीट रोग जो है, सबसे पहले इसके आपको ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन यानी भौगोलिक वितरण के बारे में जहाँ तक बात करते हैं, ये रोग सभी जगह यूनिवर्सल है, यानी सभी जगह जहाँ सरसों की या क्रूसीफेरेसी के सदस्य ग्रो करते हैं वहाँ पर ये रोग जो है देखने को मिलता है। सेकंड, जनरली जो एग्ज़ाम में पूछते हैं रोग के लक्षण, ये प्रैक्टिकल में भी पूछते हैं, एग्ज़ाम में भी कितनी बार आ जाता है कि इस रोग के लक्षण क्या हैं। तो इस रोग के लक्षण जो हैं, कवक के वायव्य भाग जैसे वृंत होता है, पत्ती है, स्तंभ है, पुष्प है, फल है आदि में जनरली सबसे पहले देखने को मिलते हैं। रोग परपोषी, परपोषी की सतह पर सफ़ेद सफ़ेद पॉस्ट्यूल्स जिसे हम कहते हैं के रूप में दिखाई देता है। इसी कारण इस रोग को हम श्वेत कीट रोग कहते हैं। ये जो पॉस्ट्यूल्स हैं, जो स्फोट हैं, पत्ती की निचली सतह पर उत्पन्न होती हैं। उग्र संक्रमण की स्थिति में ये पॉस्ट्यूल्स पत्ती की ऊपरी सतह पर स्तंभ में भी फैल जाती हैं। जनरली सॉरी निचली सतह पर दिखाई देती हैं और जब इन्फेक्शन ज़्यादा हो जाता है तो पत्ती की ऊपरी सतह पर भी दिखने को, देखने को मिलती हैं। इस रोग के जो दूसरे लक्षण हैं, प्रमुख जो सेकंड लक्षण, दूसरे लक्षण हैं, वो है कि संक्रमित भागों में असामान्यता, असामान्यता मतलब एबनॉर्मलिटी दिखाई देती है, जो प्राय अतिवृद्धि जिसे इंग्लिश में कहेंगे हाइपरट्रॉफी, मांसलता जिसे कहेंगे फ्लैशीनेस अथवा विरूपण यानी डिस्टॉर्शन के रूप में दिखाई देती है। संक्रमित पत्तियां मोटी अथवा मांसल हो जाती हैं और संक्रमित पुष्प का आमाप अतिवृद्धि के कारण असामान्य रूप से बड़ा हो जाता है। ये डायग्राम आप देखिए, इसमें बाह्य दलपुंज, दलपुंज, पुंकेसर व जायांग मांसल होकर विकृत हो जाते हैं। अतिवृद्धि का मुख्य कारण अंतर कोशिका अवकाशों में जन अंगों का निर्माण होना होता है। तो ये तो हुए लक्षण। एक तो सबसे पहले जो पत्ती की निचली सतहों पे और बाद में ऊपरी सतह पे दिखते हैं। दूसरे जो लक्षण है एंड ऑफ ग्रोइंग सीजन में, जो कि अतिवृद्धि, मांसलता और विरूपण जैसे लक्षण दिखाई देते हैं। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे रोग कारक जीव। रोग कारक जीव क्या है इसमें एल्ब्यूगो कैनिडा, जिसकी डिटेल लाइफ हिस्ट्री हम पढ़ चुके हैं। परपोषी ऊतक की अंतरकोशिक अवकाशों में अविकल्पी परजीवी के रूप में हमें ये जो कवक है देखने को मिलता है। इसका थैलस शाखित, संकोशिक और अंतरकोशिक होता है। कवक जाल में अवशोषण के लिए चूषकांग होते हैं और इसकी जो पूरी डिटेल संरचना है हम लोग पढ़ चुके हैं। अब जो आता है रोग चक्र। रोग चक्र इसमें श्वेत कीट रोग में हम लोग पढ़ चुके हैं। रोग चक्र को इंग्लिश में कहेंगे डिजीज साइकिल। श्वेत कीट रोग एक मृदोड़ रोग है, यानी सॉइल बॉन्ड रोग है, अर्थात इसके कारक मिट्टी में रहते हैं। रोग का फैलाव ऊस्पोर द्वारा होता है जो खेत में पड़े रोगी पौधों में होते हैं। वायु में उपस्थित कोनिडिया भी रोग को तेजी से फैलाने में प्रभावकारी हैं। नम व ठंडे वातावरण में रोग तेजी से फैलता है। इसका रोग कारक परजीवी की जो विशेषता है का अध्ययन हम पहले जो डिटेल में जिसमें हमने संरचना और रिप्रोडक्शन पढ़ा था उसमें हम पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट जो लास्ट पॉइंट है इसमें रोग का नियंत्रण, किसका जो कंट्रोल जो है वो कैसे किया जाता है। एक बात सबसे फर्स्ट इंपॉर्टेंट है रोटेशन ऑफ क्रॉप्स। जैसे एक साल हमने कोई फसल जिस खेत में लगा दी तो दूसरे साल वो सेम फसल हम नहीं लगाएं, दूसरी फसल हम लगाएं। सेकंड जो है इरेडिकेशन, मतलब इरेडिकेशन मतलब संक्रमित पौधों को उखाड़ के जला देना। बच्चों एग्जाम में अगर कुछ भी अगर आपको नहीं आता ये तो सब में लिख सकते हो कि संक्रमित पौधों को उखाड़ के जला देना। नेक्स्ट जो है एक होता है छिड़काव यानी केमिकल्स का स्प्रे। तो उसमें क्या है point eight percent Bordeaux mixture का जो है छिड़काव टाइम टू टाइम रखा जाए, वो कर, करना करा जाता है। दूसरा जो है रोग के प्रतिरोधक किस्मों को अपनाकर, प्रतिरोधी किस्मों का उपयोग जो है जिसे हम कहते हैं रेजिस्टेंट वैरायटीज़, वो करेंगे तो रोग जो है काफ़ी हद तक हम इसका समाधान कर सकेंगे। और ये तो हुआ रासायनिक, और भी बहुत सारे केमिकल्स हैं जिनका हम टाइम टू टाइम हम छिड़काव करेंगे तो रोग इसमें नहीं होगा। तो बच्चों ध्यान रखिएगा, कोई सा भी कवक पढ़ेंगे और उसके द्वारा जो रोग पढ़ेंगे उसमें तीन या चार पॉइंट्स कवर करेंगे। सबसे पहले कि रोग कारक मतलब किसकी वजह से कौन सा कवक है जिसकी वजह से रोग होता है, उसके लक्षण क्या हैं, रोग का परपोषी पादप कौन सा है और उस रोग को डिजीज रोग चक्र क्या है, और लास्ट जो है कंट्रोल। ये चार पॉइंट्स में या पांच पॉइंट्स में हम कोई सा भी जो रोग है जिसके बारे में पढ़ेंगे उसका हम डिस्क्रिप्शन देंगे। तो सबसे पहले एल्ब्यूगो की संरचना हमने पढ़ी थी, उसके बाद रिप्रोडक्शन और लास्ट में श्वेत कीट रोग जो एल्ब्यूगो द्वारा होता है उसके बारे में हमने पढ़ा। अब नेक्स्ट चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे जिसमें पढ़ेंगे स्क्लेरोस्पोरा, जिसके द्वारा हरित बाली रोग बाजरे पर होता है। Thank you.